नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Tech Vibes Studio में। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अमित तिवारी। दोस्तों, अगर आप एसबीआई के कस्टमर हैं और आपके पास एसबीआई का क्रेडिट कार्ड है और आप उसका कोई भी ट्रांजैक्शन इनेबल या डिसेबल करना चाहते हैं, जैसे online transaction हो गया, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन हो गया, पीओएस ट्रांजैक्शन हो गया, कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन हो गया या फिर एटीएम ट्रांजैक्शन हो गया, ठीक है। अगर आप इनमें से कोई भी ट्रांजैक्शन इनेबल या डिसेबल करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि आप कोई भी ट्रांजैक्शन इनेबल या डिसेबल कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो सबसे पहले दोस्तों आपको SBI card ऐप जो है उसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। Then दोस्तों कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी लॉगिन डिटेल्स भर के लॉगिन कर लेना है। अगर आप अपनी यूजर आईडी और पासवर्ड भूल गए हैं तो यूजर आईडी और पासवर्ड कैसे रिकवर करते हैं उसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है। वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में और नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से क्लिक करके उस वीडियो को देख के अपनी यूजर आईडी और पासवर्ड जो है उसे रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं इसमें लॉगिन कर लेता हूँ पहले। तो लॉगिन करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ नीचे आपको सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। और सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ कार्ड मैनेजमेंट वाले सेक्शन में सेकंड नंबर पे आपको मैनेज कार्ड यूजेज लिखा हुआ दिख जाएगा, आपको इसे ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे मैनेज कार्ड ट्रांजेक्शन लिखा हुआ दिख जाएगा, आपको इसे ओपन कर लेना है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऊपर आपको ट्रांजेक्शन On-Off करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ सबसे ऊपर online transaction है और ऑनलाइन में भी दो है, एक है डोमेस्टिक और दूसरा है इंटरनेशनल। डोमेस्टिक होता है दोस्तों इंडिया के लिए और इंटरनेशनल होता है अगर आप इंडिया के बाहर कहीं ट्रांजेक्शन कर रहे हैं उसके लिए होता है, जैसे जूम हो गया या फिर माइक्रोसॉफ्ट हो गया या फिर और भी काफ़ी सारी इंटरनेशनल वेबसाइट्स हैं, अगर आप उन पर ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन जो है उसे इनेबल करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैंने इनेबल कर रखा है। तो अगर आप इसे यहाँ से इनेबल या डिसेबल करना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे टिक करना है और ये डिसेबल हो जाएगा इस तरीके से। और अगर आप इसे इनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको दोबारा से टिक करना है और ये इनेबल हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से नीचे जो है दोस्तों पीओएस ट्रांजैक्शन है। पीओएस होता है दोस्तों जो स्वाइप मशीन होती है, जैसे मॉल वगैरह में या किसी शॉप में जाके आप कार्ड स्वाइप करते हैं मशीन में, ये उसके लिए है। तो अगर आप इसे इनेबल या डिसेबल करना चाहते हैं तो उसे भी यहाँ से कर सकते हैं। और उसके नीचे दोस्तों यहाँ पे कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन है। कॉन्टैक्टलेस ट्रांजैक्शन होता है दोस्तों वाईफाई से पेमेंट होती है, जिसमें आप अपना कार्ड जो है वो पीओएस मशीन पे टच करते हैं और आपका ट्रांजैक्शन जो है वो कंप्लीट हो जाता है, जिसमें आपको पिन वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं होती है। तो अगर आप इसे इनेबल या डिसेबल करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। और तीसरा है दोस्तों यहाँ पे एटीएम ट्रांजैक्शन। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड से एटीएम से पैसा निकालने चाहते हैं तो यहाँ उसका भी ऑप्शन दिया गया है।
आप चाहें तो उसे भी यहाँ से इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैंने ऑफ कर रखा है और मुझे ये कॉन्टैक्ट ट्रांजैक्शन जो है इसे बंद करना है। तो जो भी ट्रांजैक्शन आपको On-Off करना है उसे कर देना है। देन यहाँ पे आपको सेव का ऑप्शन मिल जाएगा नीचे, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा, उसे यहाँ पे भर लेना है। इसके बाद आपको सबमिट कर देना है। और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे अपडेट सक्सेसफुल लिखा हुआ आ गया है। यहाँ पे लिखा है you have successfully updated the transaction preference for domestic and international transaction on your SBI credit card, ठीक है। देन यहाँ से आपको ओके कर देना है और इसके बाद आपको इस ऐप को लॉग आउट कर देना है। तो दोस्तों इस तरह आप आसानी से अपने SBI Credit Card का कोई भी ट्रांजैक्शन ऑन या ऑफ कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ। नमस्कार।